हेलो क्लास थर्ड, बेलकम बैक अगैन ओल्लाइन क्लास ओफ हिंदी सेकेंड, आम यो नीरज मैं, स्टुडेंट्स अपनी पिछली वीडियो में हमने चैप्टर सेवन कम्प्लीट कर लिये थे, इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर एट, एक था राजू, एक था काजू, प्यारे बच्चू, जैसे के आपको है, पता है कि आपके अलग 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 नेचर के फ्रेंड्स होंगे, है ना, सबका तो नेचर एक जसे नहीं होता, इस पोयम में हम फ्रेंड्स के नीचर के बारे में पढ़ेंगे, चलिए देखते हैं पोयम, एक था राजू, यानि दो फ्रेंट थे, एक का नाम राजू था, एक का नाम था काजू, दोनों पक्के यार, एक दूजे का थामे बाजू जब पहुंचे बाजार, यानि दोनों दोस्त मिलकर बाजार जाते हैं, भीड लगी थी धकम धका देखके रह गए हक्का बक्का, इधर उधर वह लग रहे थे, इधर दुकाने, उधर दुकाने, अंदर और बाहर दुकाने, पट्री पर छोटी दुकाने, बिल्डिंग में मोटी दुकाने, जो बाहर लगा रखी थी फेरी, वहाँ छोटी दुकाने थी, और बाहर उपर जो बिल्डिंगे थी, वहाँ पर बड़ी बड़ी सभी जगा पर भरे पड़ेते दिये और पटाखे फुल जड़ियां सुरी हवाईयां गोले और चटाखे जैनि सब जगा पर दिवाले के अपसर पर पटाखे और दिये और फुल जड़ियां सब सजा रखी दिये सब लोगों ने दुकान वालों ने राजू ने लिए कुछ फुल जड़ियां कुछ दिये कुछ बाती बोला मुझको रंग बिरंगी बत्ती ही है भाती जो राजू था उसने तो कुछ फुल जड़ियां ले लिए और कुछ दिये भी ले लिए साथ में दियों में लगाने के लिए रंग भी रंगी बत्तियां भी ले ली बोला मुझे यही अच्छा लगता है पिर काजू बोला हम तो भहिया लेंगे बम और गोले इतना शोर मचाएंगे कि तोबा हर कोई बोले काजू बोला कि भई हम तो बम और पटा के गोले लेंगे और इससे हम बहुत शोर करेंगे ताकि हर कोई अपने कानों पर हाथ रख कर बोले बस बहुत हो गया दोनों घर को लोटे और दोनों के खेल चलाए एकने बम के गोले छोड़े एकने दीब जलाए अब जो दोनों के दोनों भजार से सामान लाए थे दोनों ने मिलकर अपना स्टार्ट किया एक दो बम चोड़ने पटा के चोड़ने स्टार्ट किये तो दूसरे ने दियों में बाती लगा कर उन्हें जलाना स्टार्ट किया काजु के बम गोले फटकर मिनट हो गए खाक, पर राजु के दिया बाती जले देर तक रात, तो जो बम पटा के गोले थे बच्चों बो तो फटा फट जलकर खाक हो गए, यानि कि खतम हो गए, पर राजु के जो दिया और बाती थे, वो बहुत देर तक जलते रहे, तो बच चैप्टर की कोई भी पिक्चर अपनी कोपी पड़रा करेंगे और फिर उसके सप्द मैत्री लिखेंगे दूजे यानि दूसरे थामे पकड़े अकाबक का आश्चार्य चकित ताकना देखना भाती अच्छा लगना तोबा छोड़ देना खाक राक यानि मिट्टी क्या सीखा किया जाना उत्तर लिखिए राजू और काजू दोनों अपस में क्या थे राजू और काजू दोनों अपस में दोस्त थे राजू ने बजार से क्या लिया राजू ने बजार से फुल जणिया कुछ देवे बाती ली राजू के बम और गोले क्या हो गए सोरी काजू के बम और गोले फटकर नस्ठ हो गए राजू और काजू के खरीदे गए सामानों में क्या अंतर था राजू के खरीदे गए सामान से चारो और रोशनी फैल गई और काजू का सामान से चारो और प्रदूशन फैल गया आगे आपका सही या गलत का निशान लगाईए भीड लगी थी धक्कम धक्का ये सही है राजू ने लिए बम और गोले ये तो गलत है ना काजू ने लिए थे बम और गोले तो बच्चो तीसरा है सभी जगे पर भरे पड़े थे दिये और पटाके ये सही है काजू ने लिए फुल जड़िया ये गलत है काजू ने तो नहीं लिए थी राजू ने लिए लिए ब्याकरण बोध समान तुक बले दो दो शब लिखिये बच्चो काजू से मिलता होँ शबद है जयसे बाजू, राजू धक्का का है मिलता होँ शबद है चक्का, मक्का बम का दम, हम, खेल, रेल, जेल, गोले का ओले और छोले नेक्स्ट ये दिए गए सब्दों में अनुस्वार और अनुनासिक का चापर चंदरबिन्दू और चंद चल पे आपका अनुस्वार चापर अंकी बिन्दी किलियर? गैप अरट में देखेंगे दीए ग्यागै शब्दों के भहु बचन लिखिए फुल जट्डी का भहु बचन, फुल जट्डियां हवाई का भहु बचन, हवाईं पट्टी का पट्टियां बत्टी का बत्टियां अंडेस्टूड सोच विचार मोखी कुत्तर दीजिए दीपावली में किन-किन चीजों से रोश्णी की जाती है बच्चो दिया मोंबत्टी जालार इसके अलाबा और भी आप लिख सकते हैं दूसरा केस्ट्ट्टन है संद करते हैं क्योंकि बह बच्चों के लिए उपहार लाता है ओके रचनात्मक गति विधिया में यह हम सभी कोई न कोई त्योहार अवश्य मनाते हैं है ना क्योंकि हर तरह की कम्यूनिटी के बच्चे हैं अपने पसंदिदा बीते त्योहारों के अनुभब को संशेप में लिखे आपको जो भी त्योहार ये फैस्टिवल अच्छा लगता है बच्चो उसके बारे में आप यहाँ पर थोड़ा बहुत यादे से ज़्यादा फाइब लाइम्स आप लिख सकते हैं इस योर हॉमबर्ग ओके स्टुडेंट्स नाओ खेल खेल में बॉक्स में दिये गई खाने और पीने की चीजों को अलग-अलग करके लिखेंगे खाने की चीज़े हैं आपकी रजगुला, समोसा, कचोड़ी, जलेबी और नमकीन पीने की चीज़े हैं बच्चो चाए, शर्वत, गन्यका रज, ठंडाई और जूस सो प्यारे बच्चो यह आपका चैप्टर कम्प्रीट हो गया है इस चैप्टर का सारा एक्सराईज, क्योश्चन आंसर आप लोग बहुत नीट और क्लीन हैंड राइटिंग में बिल्कुल सही करके लिखेंगे ओके, तिल दैन टेक केर, हैव नाइस टे